हेलो दोस्तों, मैं बिलाल आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel study with Bilal sir में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आधुनिक भारत के इतिहास के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर करेंगे और ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाली है और ख़ास तौर से एनटीपीसी और वन डे एग्ज़ाम के लिए। और जिन लोगों का एनटीपीसी एग्ज़ाम चल रहा है और भी जिनका होने वाला है उन सभी के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि जिस तरीके से एनटीपीसी और सीजीएल और एसएससी में जीके को लेकर प्रश्न उत्तर पूछे जा रहे हैं वो उसी के आधार पर हमने अपने प्रश्नों को सेट किया है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले जिन लोगों द्वारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को जाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप सभी तक हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से पहुंचती रहे। तो दोस्तों चलिए आज के पहले प्रश्न पर चलते हैं। प्रश्न नंबर एक, अंग्रेजी संसद में भारत सरकार अधिनियम कब पारित हुआ? अट्ठारह सौ बावन, बी अट्ठारह सौ अट्ठावन, सी अट्ठारह सौ छप्पन। दोस्तों अठारह सौ छप्पन कर लीजिएगा, अठारह सौ छप्पन और डी अट्ठारह सौ साठ। तो अंग्रेजी संसद में भारत सरकार अधिनियम दोस्तों पारित हुआ पारित हुआ था अठारह सौ अट्ठावन में, यानी बी इसका जो सही आंसर वो है अट्ठारह सौ अट्ठावन ईस्वी। तो भारतीय सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन में पारित किया और इसी से ही भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन पूरी तरह समाप्त हो जाता है और भारत में ताज का शासन की स्थापना होती है। चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं। प्रश्न नंबर दो, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन निम्नलिखित में से किसके लिए विख्यात है? ए पहली बार राष्ट्रीय गान गाया गया, बी पहली बार राष्ट्रगीत गाया गया, सी पहली बार तिरंगा लहराया गया, या डी इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन बी, पहली बार राष्ट्रगीत गाया गया अट्ठारह सौ छियानवे का भारत, अगर हम अठारह सौ छियानवे के कांग्रेस अधिवेशन में। और जो हमारे राष्ट्रगीत है दोस्तों वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित, और ये उन्नीस सौ सैंतीस तक भारत का राष्ट्रीय गान था। कब तक दोस्तों? नाइनटीन थर्टी सेवन तक। जी हाँ, चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं। प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? A Lord William Bentinck, B Sir Charles Metcalfe, C Lord Auckland, D Lord Ellenborough. तो इसका जो सही उत्तर वो है सर चार्ल्स मेटकाफ, बी इसका सही विकल्प है दोस्तों। तो सर चार्ल्स मेटकाफ को भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है।
प्रश्न नंबर चार, समुद्री व्यापार के संदर्भ में कार्तज, जी हाँ दोस्तों, समुद्री व्यापार के संबंध में कार्तज व्यवस्था का उपयोग किसके द्वारा किया गया था, किया जाता था? ए डच, बी फ्रांसीसी, सी अंग्रेज, डी पुर्तगाली। दोस्तों कार्तज व्यवस्था का उपयोग किया जाता था पुर्तगालियों के द्वारा, यानी एक प्रकार का दोस्तों ये लाइसेंस था व्यापार करने का, और इसकी शुरुआत पुर्तगालियों ने की थी। तो इसका जो सही विकल्प वो है डी। प्रश्न नंबर पाँच, सुरेंद्र नाथ बनर्जी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ए वे इंडियन नेशनल एसोसिएशन के सह संस्थापक थे। बी वे कलकत्ता के रिपन कॉलेज के संस्थापक थे। सी उन्होंने राष्ट्रीय चेतना के कॉन्सेप्ट के लिए जाना जाता है। डी उन्होंने आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। तो दोस्तों इसका जो सही विकल्प है वो है डी। डी सही आंसर। उन्होंने आनंद बोस मोहन के साथ मिलकर साधारण ब्रह्म समाज की स्थापना नहीं की थी। सुरेंद्रनाथ बनर्जी द्वारा इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की गई थी आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर। चलिए प्रश्न नंबर छः, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस घटना के विरोध में वापस कर दी थी? ए बंगाल विभाजन, बी जलियांवाला बाग हत्याकांड, सी भगत सिंह राजगुरु सुखदेव को मृत्युदंड दिया गया तब, या डी उपरोक्त में से कोई नहीं। जी रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा नाइटहुड की उपाधि जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद त्याग दी गई थी। यह तेरह अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड में ही इसके विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी। इसका भी सही आंसर है। मुस्लिमों के लिए अलग मतदान यानी मतदाता दल के लिए किस कांग्रेस अधिवेशन को जाना जाता है? ए कराची अधिवेशन 1913, बी बॉम्बे अधिवेशन 1915, सी लखनऊ अधिवेशन 1916 और डी कलकत्ता अधिवेशन 1917। दोस्तों मुस्लिमों के लिए अलग मतदान के लिए कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 को याद किया जाता है और यहाँ पर ही कांग्रेस का विभाजन भी हो जाता है। नरम दल और गरम दल जो होते हैं दो भागों में कांग्रेस बढ़ जाती है विवाद में। उन्नीस सौ सात में कांग्रेस का विभाजन होता है और 1907 के लख 1916 के लखनऊ सूरत अधिवेशन में सॉरी सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन होता है 1907 में, और 1916 के लखनऊ अधिवेशन में कांग्रेस का पुनर्गठन यानी कांग्रेस द्वारा से एक हो जाती है।
चलिए, भारत में पहली यूरोपीय बस्ती किस स्थान पर स्थापित की गई थी? A Kochi, B Chinsurah, C Surat, D Chennai. दोस्तों भारत में सबसे पहली यूरोपीय बस्ती कोची में स्थापित की गई थी, तो ए इसका सही विकल्प है। प्रश्न नंबर नौ, निम्नलिखित में से किस राज्य ने अंग्रेजों को मुक्त व्यापार के लिए सुनहरा फरमान जारी किया? A Hyderabad, B Bijapur, C Golconda और डी अहमदनगर। दोस्तों इसका जो सही विकल्प वह है सी गोलकुंडा। सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में सुनहरा फरमान जारी किया था व्यापार के लिए सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में, तो जी इसका सी सही आंसर है, सही आंसर सी। सलबाई की संधि किस युद्ध से संबंधित है? ए प्रथम मैसूर आंग्ल मैसूर युद्ध, बी प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, सी द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध और डी द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। दोस्तों इसका जो सही विकल्प वो है प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध। तो सलबाई की संधि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध से संबंधित है, तो अनु इसका विकल्प बी सही आंसर है। चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह, बक्सर की लड़ाई ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा किसके साथ लड़ी गई? A Mir Qasim, B Saadat Ali Khan द्वितीय, सी अली वर्दी खां या डी सिराजुद्दौला। तो दोस्तों इसका सही विकल्प है मीर कासिम, ए मीर कासिम। तो बक्सर की लड़ाई 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और मीर कासिम बंगाल के नवाब, अवध के नवाब और मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेनाओं के बीच लड़ी गई थी। और इस लड़ाई में अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था? तो हेक्टर मुनरो द्वारा किया गया था। तो सत्रह सौ चौंसठ के बक्सर युद्ध में अंग्रेजी नेतृत्व किसने किया? हेक्टर मुनरो द्वारा। प्रश्न नंबर बारह, निम्नलिखित में से भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? A Wood dispatch, B Sadler आयोग, सी भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम उन्नीस सौ चार और डी रेलवे आयोग, रेलवे आयोग। तो दोस्तों इसका जो सही है वो है ए वुड का डिस्पैच। तो भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा वुड डिस्पैच को कहा जाता है, तो विकल्प ए सही आंसर है इसका। प्रश्न नंबर तेरह, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अधिनियम और सशस्त्र अधिनियम किस वायसराय द्वारा पारित किया गया था? A Lord Lytton, B Lord Mayo, C Lord Dalhousie या डी लॉर्ड हार्डिंग। तो इसका जो सही विकल्प है दोस्तों वह है विकल्प ए यानी लॉर्ड लिटन के द्वारा पारित किया गया।
तो इसमें दोस्तों देते हैं कि लॉर्ड लिटन ने अठारह सौ छिहत्तर से 1880 के दौरान भारत के वायसराय थे और ये अठारह सौ छिहत्तर से अठहत्तर के अकाल को सही ढंग से ना संभाल पाने के लिए उनकी कड़ी रचना की गई थी। उन्होंने वर्नाकुलर प्रेस अधिनियम व सशस्त्र अधिनियम अठारह सौ अठहत्तर को पारित भी किया था। प्रश्न नंबर चौदह, निम्नलिखित में से किस वायसराय की हत्या उनके कार्यकाल के दौरान की गई थी? A Lord Mayo, B Lord Lytton, C Lord Dalhousie या डी लॉर्ड हार्डिंग। तो दोस्तों किस वायसराय की हत्या उनके कार्यकाल के दौरान की गई थी? इसका जो सही विकल्प है वह है दोस्तों विकल्प ए यानी लॉर्ड मेयो। तो लॉर्ड मेयो की हत्या उनके कार्यकाल के दौरान की गई थी जब वो अठारह सौ बहत्तर में अंडमान द्वीप के पोर्ट ब्लेयर में एक निरीक्षण यात्रा दौरान गए थे और उनके हत्या पठान ने की गई थी। प्रश्न नंबर पंद्रह, लॉर्ड रिपन के ने हंटर आयोग का गठन किस लिए किया था? ए आतंकवाद तथा राष्ट्रीय विरोधी गतिविधियों को रोकने के लिए, बी भारत में शिक्षा सुधार के लिए, सी उच्च न्यायपालिका में भारतीय न्यायाधीशों की नियुक्ति या डी उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो हंटर आयोग की नियुक्ति की गई दोस्तों भारत में शिक्षा सुधार के लिए, यानी बी इसका सही उत्तर है। लॉर्ड रिपन ने तीन फरवरी अठारह सौ बयासी को सर विलियम हंटर की अध्यक्षता में शिक्षा आयोग का गठन किया। विलियम हंटर वायसराय के कार्यकारी परिषद के सदस्य थे और इस आयोग ने भारत में शिक्षा सुधार के कई प्रयास किए। प्रश्न नंबर सोलह, भारतीय टंकण पद्धति यानी कागजी मुद्रा अधिनियम किस वायसराय ने पारित किया था? A Lord Minto, B Lord Hardinge, C Lord Curzon, D Lord Dufferin. दोस्तों भारतीय टंकन व कागजी मुद्रा अधिनियम किस वायसराय ने पारित किया था? इसका आंसर है वो है सी लॉर्ड कर्जन। तो लॉर्ड कर्जन द्वारा अठारह सौ निन्यानवे में भारत का वायसराय नियुक्त किया गया, यानी लॉर्ड कर्जन को अठारह सौ निन्यानवे में भारत का वायसराय नियुक्त किया गया और उन्होंने भारतीय टंकण पद्धति यानी कागजी मुद्रा अधिनियम अठारह सौ निन्यानवे पारित किया और भारत को स्वर्ण मानक की शुरुआत की। प्रश्न नंबर सत्रह, निम्नलिखित में निम्नलिखित में किसे मराठा मैकियावेली कहा जाता है? ध्यान रखना, मराठा मैकियावेली किसे कहा जाता है? A Nana Phadnavis, B Balaji Vishwanath, C Narayan Rao Bajirao या डी संभाजी। तो मराठा मैकियावेली कहा जाता है दोस्तों ए नाना फडणवीस को।
प्रश्न नंबर अठारह, श्री रंगपट्टनम की संधि का संबंध किस युद्ध से है? यहाँ श्री रंगपट्टनम की संधि का संबंध किस युद्ध से है? ए, द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, बी, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध, सी, तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध, डी, चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध। तो श्री रंगपट्टनम की संधि का संबंध किस युद्ध से है? इसका जो सही विकल्प दोस्तों है तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध। तो दोस्तों तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध 18 मार्च 1772 को श्रीरंगपट्टनम की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे और इस संधि पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की ओर से लॉर्ड कॉर्नवालिस और हैदराबाद के निजाम का प्रतिनिधि, मराठा साम्राज्य के प्रतिनिधि और मैसूर शासक टीपू सुल्तान ने हस्ताक्षर किए थे। पूना समझौता, पूना समझौते के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? ए, यह समझौता जवाहरलाल नेहरू और अंबेडकर के बीच हुआ। बी, इसके तहत वंचित वर्ग ने संयुक्त मतदाता समूह में रहने का फैसला किया। सी, प्रांतीय विधानपालिकाओं में वंचित वर्ग को सीटें आरक्षित की गईं। कौन सा कथन असत्य है? चलिए डी, इसके द्वारा सिविल सेवाओं में वंचित वर्ग को समुचित प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया। तो दोस्तों इसका विकल्प जो सही है वो है ए, ये समझौता पंडित जवाहरलाल नेहरू और अंबेडकर बीच हुआ था। ये गलत है क्योंकि ये समझौता महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के बीच हुआ था, यानी पूना पैक्ट 1932। महाद सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो महाद सत्याग्रह का नेतृत्व किया दोस्तों डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा। ईस्ट इंडिया कंपनी के ने किस वर्ष बॉम्बे को पुर्तगालियों से प्राप्त किया? सोलह सौ तिरसठ ईस्वी, सोलह सौ अड़सठ ईस्वी, सोलह सौ सत्तर ईस्वी या सोलह सौ नवासी ईस्वी। तो ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा बॉम्बे को पुर्तगालियों से कब प्राप्त किया गया? तो प्राप्त किया दोस्तों सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी ने बॉम्बे को पुर्तगालियों से प्राप्त किया। गुलामगिरी नामक पुस्तक किसने लिखी थी? A Ishwarchandra Vidyasagar, B Acharya Vinoba Bhave, C Jyotiba Phule या डी दादू दयाल। तो दोस्तों गुलामगिरी पुस्तक की रचना की थी ज्योतिबा फुले। कब की थी दोस्तों? अठारह सौ तिहत्तर में। रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि किस वर्ष दी गई? दोस्तों ए 1910, बी 1915, सी 1920, डी 1925। दोस्तों रविंद्रनाथ टैगोर को नाइटहुड की उपाधि 1915 में दे दी गई थी, लेकिन 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध स्वरूप रविंद्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी। 1915 में उपाधि अंग्रेज सरकार द्वारा उन्हें दी गई थी।
स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? A Mahatma Gandhi, B J B Kripalani, C Sarojini Naidu या डी उपरोक्त में से कोई भी नहीं। यानी स्वतंत्रता के समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? इसका जो सही उत्तर वह है दोस्तों बी जे बी कृपलानी। भारतीय पुरातत्व विभाग को इस स्थायी संस्था कब बनाया गया? 1902, 1861, 1906 और 1910। भारतीय पुरातत्व विभाग को स्थायी संस्था कब बनाया गया? इसका जो सही विकल्प है दोस्तों है 1906 में। तो भारतीय पुरातत्व विभाग की स्थापना दोस्तों कब की गई थी? अठारह सौ इकसठ में, और अलेक्जेंडर कनिंघम ने इसे किया था और वर्ष 1906 में इसे स्थायी संस्था बना दिया गया। तो भारतीय पुरातत्व विभाग के संस्थापक कौन है? अलेक्जेंडर कनिंघम। स्थापना अठारह सौ इकसठ में और इसे वर्ष 1906 में स्थायी संस्था बना दिया गया। सुभाष चंद्र बोस ने अंतरिम सरकार की स्थापना कब की? ए उन्नीस सौ इकतालीस, बी उन्नीस सौ बयालीस, सी उन्नीस सौ तिरालीस, डी उन्नीस सौ पैंतालीस। तो दोस्तों सुभाष चंद्र बोस द्वारा स्थायी अंतरिम सरकार की स्थापना की गई थी उन्नीस सौ तिरालीस में। वर्ष उन्नीस सौ तिरालीस में सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में अर्जी हुकूमत हिंद नामक अंतरिम सरकार की स्थापना की। तो सुभाष चंद्र बोस द्वारा किस देश में अंतरिम सरकार की स्थापना की गई? तो वह है सिंगापुर में। कब? उन्नीस सौ तिरालीस में। प्रश्न नंबर सत्ताईस, निम्नलिखित में से किस आंदोलन की शुरुआत नमक कानून को तोड़ने से हुई थी? ए असहयोग आंदोलन, बी सविनय अवज्ञा आंदोलन, सी भारत छोड़ो आंदोलन, D home rule home rule आंदोलन। तो नमक कानून के तोड़ने के साथ जिस आंदोलन की शुरुआत हुई वो है दोस्तों बी सविनय अवज्ञा आंदोलन। महात्मा गांधी ने 12 मार्च 1930 को साबरमती से यात्रा शुरू की और यात्रा 6 अप्रैल 1930 को दांडी नामक स्थान पर खत्म हुई और गांधी जी ने दांडी में नमक बनाकर ब्रिटिश सरकार के नमक कानून को तोड़ा। किस समाजवादी नेता ने जेल से भागकर भारत छोड़ो आंदोलन में हिस्सा लिया था? A Ram Manohar Lohia, B Minoo Masani, C Jayaprakash Narayan, D Achyut Patwardhan. तो किस समाजवादी नेता ने भारत छोड़ो आंदोलन में भाग लिया था जेल से छोड़कर? वो हैं राम मनोहर लोहिया। तो राम मनोहर लोहिया 23 मार्च 1910 को अकबरपुर में इनका जन्म हुआ था और वे स्वतंत्रता सेनानी और समाजवादी नेता थे। वे कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के सह संस्थापक भी थे। बक्सर की लड़ाई के बाद बंगाल के नवाब की गद्दी पर किसे बिठाया गया? A Sirajuddaula, B Mir Qasim, C Mir Jafar, D Nazimuddin Ali Khan. तो बक्सर की लड़ाई सत्रह चौंसठ के बाद बंगाल की गद्दी पर मीर जाफर को बिठाया गया। तो सी इसका सही आंसर है दोस्तों।
स्वदेश बंधव की स्थापना किसने की थी? A Ashwini Kumar Dutt, B Bagh Jatin, C Bhavbhushan Mitra और डी नरेंद्र नाथ भट्टाचार्य। तो दोस्तों स्वदेश बंधव की स्थापना की थी अश्विनी कुमार दत्ता ने। ए इसका सही विकल्प है। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। हमारे साथ वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आपको इस हमारे द्वारा प्रदान किए गए नॉलेज से कुछ भी नॉलेज मिला हो तो दोस्तों वीडियो को ज़रूर शेयर करें और लाइक ज़रूर कर दें और सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन को दबाना ना भूलें ताकि आप सभी तक हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन आसानी से पहुंचती रहे। तब तक के लिए दोस्तों पढ़ाई करते रहिए और अपने आप को सेहतमंद रखिए। धन्यवाद।